हलो दोस्तों अभी सुबह सुबह निकल पर रहे हैं पैंगोंग के लिए और सुबह से करीब 2-3 किलोमेटर चल चुक है और इस रूट में गाड़िया बहुत ही कम चलती है एक दो कंटे से चल रहे हैं गिंती में 8-10 गाड़ी गया है इधर से और आप लोग मेरे वीडियो दे मिलता है पैंगोंग इदर से 110 के करीब रह गया है और मेरे सामान के गया है यह देखो रूट यह जाता है पूरा खाली खाली पहार है पेड़ तो पेर का नाम ही नहीं है यह देखो इस तरफ यह पत्थर तोरने का काम चल रहा है चलते हैं धीर धीर है अपना क्या हम तो बस चलते जाएंगे और आप लोग से मोटिवेशन मिलेगा तो और अच्छा लगता है चलिए चलते हैं आप लोगों भी आप लोगों को भी ले चलते हैं झालते हैं बेखों तर इंडी स्थेश सरी घटाएंगं को में मिलेगा हैं हैं का कि लिए यह यह जाएंगे रहा हैं यह र हैंगे स्क्पी आफ लिए बाहिस व्फ फीए इस टो डेसी साली नसक है यह लिवलर रम ऑच्छास T-ब हॉब स्चीए गुम खब सेथर चैजाओट टूस दुब सुनरे इस और इस और इस जारेश्ट सक्राइब इस जारे दिए जान्याराइव चैजर गयारे तो रहा किया जारेश्टीट्ट। झाल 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 हम पहुच गए और पैंगों के लिए जो रोड कटता है ना 110 या 20 किलमेटर होगा शायद दुदर से आप से आपको ना मतलब लगबख कुली किलमेटर 20 किलमेटरी रोड मिलेगा उसके बाद रोड तो हाई नहीं उसके बाद धूल मिट्टी पत्थर इसा है और गिस करो हम कहा पर है कॉमेंट में जरूर बताओ यह देखो कैसा भीव कैसा है बताओ देख रहे हो मजा आ रहा है वह जो बरबला पारी दिख रहा है ना उसके पीछे चायना बट रहे हैं और मतलब पूरा कपड़े एक्टम धूल से सना हुआ है अब जाके कपड़े धोने परेंगे नहाना भी परेगा देखते हैं का टेंट लगाते हैं आपको तो वीडियो मिल जाएका बड़ी आसा है कि अब आप